हेलो दोस्तों, मैं हूँ एजुकेटर शुभम पांचाल। स्वागत है आप सभी का स्टडी फॉर civil services में। स्टडी फॉर civil services लेकर आए हैं उत्तराखंड लोक सेवा आयोग हेतु प्रारंभिक परीक्षा के लिए विषयों की संपूर्ण सीरीज। आज का जो पार्ट हम देखने वाले हैं यह है हमारा पार्ट टू, जिसमें हम आज स्टार्ट करेंगे उत्तराखंड के इतिहास से। ध्यान रखिएगा, उत्तराखंड के इतिहास को हम यहाँ पर स्टार्ट करेंगे। तो चलिए वीडियो को यहाँ पर देख लेते हैं। वीडियो को शुरू करने के पूर्व मैं आपको कुछ डिटेल शेयर करना चाहूँगा। स्टडी फॉर civil services को आप टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन कर सकते हैं। आपको करना क्या है मैं आपको उसके बारे में थोड़ी डिटेल देना चाहूँगा। आप हमारे जो ग्रुप है उसको ज्वाइन करने के लिए आप टेलीग्राम ऐप को डाउनलोड करें, मोबाइल नंबर डालकर टेलीग्राम को चालू करें और सर्च कीजिए स्टडी फॉर civil services और ज्वाइन कर लीजिए, जहां आपको मिलती हैं वीडियो की सभी डिस्क्रिप्शन से डायरेक्टली भी आप ज्वाइन कर सकते हो और जहां पर आपको मिलती हैं वीडियो के सभी नोटिफिकेशन, साथ में आपको पीडीएफ्स मिलती हैं। कुछ पेड कोर्सेज भी हमारे द्वारा चलाए जाते हैं जो UPSC, UPPCS, MPPSC, BPSC के प्री एवं मेंस की तैयारी हेतु आप हमसे जुड़ सकते हैं। आप दिए गए नंबर seven eight three eight six nine two six one eight तथा eight five six four double eight zero five three zero पर संपर्क कर सकते हैं। ध्यान रखिएगा, ये दिए गए यहाँ पर नंबर है, ये मेंशन कर दिया है मैंने आपको, ये नंबर जरूर देख लीजिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सर्वप्रथम बात करेंगे हम उत्तराखंड स्टेट की। आज हम पढ़ेंगे उत्तराखंड का सामान्य इतिहास। उत्तराखंड के इतिहास में जो जो घटनाएं हुई थी प्रमुख, उन घटनाओं को देखेंगे। कौन-कौन से राजा वंश, कौन-कौन से राजवंश उत्तराखंड के लिए संबंधित हैं, वह हम यहाँ पर देखेंगे। तो सबसे पहले उत्तराखंड के मैप की बात की जाए तो मैंने आपको उस दिन मैप बता दिया था, इसको थोड़ा देख लेते हैं। देखिए उत्तराखंड का जो मैप है आप देख सकते हैं, ये उत्तरकाशी है आपका, ये देहरादून है, ये हरिद्वार हो गया, ये टिहरी गढ़वाल है, ये गढ़वाल है, ये अल्मोड़ा है, ये बागेश्वर है, ये चमोली है, ये रुद्रप्रयाग है और ये क्या है आपका पिथौरागढ़। तो आप देख सकते हैं कि ये आपके कुछ मैंने आपको उस दिन बता दिए थे, ये आपके डिस्ट्रिक्ट हैं। तो चलिए हम उत्तराखंड के इतिहास को शुरू करते हैं। यदि हम उत्तराखंड के इतिहास की बात करें तो उत्तराखंड का इतिहास एक पौराणिक है। ध्यान रखिएगा, उत्तराखंड का इतिहास पौराणिक है। उत्तराखंड का जो शाब्दिक अर्थ होता है वो होता है उत्तरी भूभाग का रूपांतरण। ध्यान रखिएगा, उत्तराखंड का शाब्दिक अर्थ उत्तरी भूभाग का रूपांतर है। और इसका उल्लेख सबसे पहले अगर हम देखें कि उत्तराखंड का सबसे पहले उल्लेख कहाँ मिलता है तो वो मिलता है हिंदू ग्रंथों में। कहाँ मिलता है? हिंदू ग्रंथों में। तो आप कह सकते हैं कि उत्तराखंड का उल्लेख प्रारंभिक हिंदू ग्रंथों में इसका उल्लेख मिलता है, जहाँ पर केदारखंड, जिसको आप बोलते हैं वर्तमान में गढ़वाल, मानसखंड वर्तमान में कुमाऊं, ध्यान रखिएगा केदारखंड वर्तमान में गढ़वाल और मानसखंड जो है आपको वो क्या है आपका कुमाऊं है। तो आप कह सकते हैं कि केदारखंड वर्तमान में गढ़वाल और मानसखंड वर्तमान में कुमाऊं के रूप में इसका उल्लेख किया गया है। यदि हम आगे बात करें और प्राचीन पौराणिक शब्द की, तो ध्यान रखिएगा इसमें एक आता है आपका हिमालय का मध्य फैलाव वाला क्षेत्र। ध्यान रखिएगा यदि उत्तराखंड स्टेट की बात कर रहे हैं तो हिमालय की बात बिल्कुल आएगी। और उत्तराखंड को देवभूमि के नाम से भी जाना जाता है। ध्यान रखिएगा किस भूमि के नाम से जाना जाता है? उत्तराखंड को देवभूमि के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि यह समग्र क्षेत्र धर्ममय और देव शक्तियों का क्रीड़ा भूमि तथा हिंदू धर्म के उद्भव और महिमाओं की सारगर्भित कुंजी व रहस्यमय परंपरा से संबंधित रहा है। मतलब आप कह सकते हैं कि यह हिंदू धर्म के सभी देव शक्तियों से, सभी देव देवताओं से आप बोल सकते हैं कि संबंधित है। पौरव, कुषाण, गुप्त, कत्यूरी, रायक, पाल, चंद, परमार, पयाल राजवंश और अंग्रेजों ने यहाँ पर बारी बारी से शासन किया था। ध्यान रखिएगा किस किसने शासन किया था यहाँ पर? पौरव ने, कुषाण वंश, गुप्त वंश, कत्यूरी, रायक, पाल, चंद, परमार, पयाल राजवंश और यहाँ पर देख सकते हैं आप अंग्रेजों ने यहाँ पर क्या किया था? बारी बारी से शासन किया था। तो हम उस चीज़ को ही देखेंगे। यदि हम बौद्ध काल की बात करें तो बौद्ध काल में मौर्य काल व अशोक के समय ताम्रपत्र यहाँ पर मिलते हैं। ध्यान रखिएगा बौद्ध काल आप बोल सकते हैं कि मौर्य काल व अशोक के समय पर यहाँ पर क्या मिले हैं? यहाँ पर उत्तराखंड में ताम्रपत्र मिले हैं। और इस भूमि का जो प्राचीन ग्रंथ है उसमें इसको देवभूमि या स्वर्ग द्वार के रूप में भी इसका वर्णन किया गया है। ध्यान रखिएगा देवभूमि या स्वर्ग द्वार के रूप में भी इसका क्या किया गया है? वर्णन यहाँ पर आपका किया गया है। तो ध्यान रखिएगा। और साथ में पवित्र गंगा हरिद्वार में मैदान को छूती है, जिस प्रकार आपको ज्ञात है। और प्राचीन धर्म ग्रंथों में जो मायापुर स्थित है वो यहाँ आपका उत्तराखंड क्षेत्र में स्थित है, जो आपका वैश्विक रूप से आप कह सकते हैं कि बहुत इंपॉर्टेंट है। यदि हम बात करें कि कौन कौन सी नदी हैं तो उसके बारे में हम बात करेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे यहाँ की देवभूमि की। तो देखिए यहाँ पर कई प्रकार की जो नदियाँ हैं वो देवभूमि में विचरण करती है, अर्थात आप कह सकते हैं कि उत्तराखंड स्टेट में कई नदियाँ प्रवाहित होती हैं। इसी भूमि में आप देख सकते हैं कि हरि रूप शिव जी भी वास करते हैं। ध्यान रखिएगा यहाँ पर हर रूप शिव मतलब यहाँ पर आपका हो गया शिव जी, ध्यान रखिएगा एक शिव जी हो गया और आप क्या हो गए आपके हरि जी, ध्यान रखिएगा शिव हरि, ध्यान रखिएगा यहाँ पर बात हो रही है शिव और हरि, अर्थात आप कह सकते हैं कि शिव जी और विष्णु जी का आप बोल सकते हैं कि यहाँ पर प्रमुख रूप से प्रवास रहा है। और आप कह सकते हैं कि हरि रूप में बद्री नारायण भी, ध्यान रखिएगा हरि रूप में बद्री नारायण भी, आप ये दोनों भी यहाँ पर कह सकते हैं। माँ गंगा का उद्गम क्षेत्र उस देव संस्कृति का वास्तविक क्रीड़ा क्षेत्र रहा है जो पौराणिक आख्याओं के रूप में आज भी धर्मपरायण जनता के मानस में विश्वास एवं आस्था में जीवित है। मतलब यहाँ पर कह रखा है कि जो उत्तराखंड की जो सांस्कृतिक व्यवस्था है, जो बोल सकते हो कि आप यहाँ पर माँ गंगा है, ध्यान रखिएगा शिव जी के जब चोटी से गंगा का उद्गम हुआ था और जब गंगा गिरी थी तो वो उत्तराखंड स्टेट का ही पूरा एक भाग है, तो आपको याद होना चाहिए। और ये आप बोल सकते हो कि धार्मिक रूप से बहुत ही इम्पोर्टेंट माना जाता है। यदि हम उत्तराखंड के बारे में थोड़ा और देखें तो उत्तराखंड की प्राचीन जातियों में कौन कौन सी जातियाँ आती हैं तो देख लेते हैं किरात, यक्ष, गंधर्व, नाग, नाग के बाद आपकी खस, नाथ आदि जातियों का यहाँ पर आप बोल सकते हैं कि विशेष उल्लेख मिलता है। कौन कौन सी है फिर से रिपीट करूँगा मैं, किरात, यक्ष, गंधर्व, नाग, खस और आप बोल सकते हैं कि आदि जनजातियों का यहाँ पर क्या मिलता है आपका वर्णन आपको मिलता है। आर्यों की एक श्रेणी गढ़वाल में आई थी जिसको हम खस के नाम से जानते हैं। ध्यान रखिएगा, आर्यों की एक श्रेणी आई थी गढ़वाल में जिसको आप क्या बोलेंगे आप, जिसको आप कह सकते हैं खस। किसके नाम से जानते हैं आप उसको? खस के नाम से उसको आप जाने जा सकते हैं। किसके नाम से जान सकते हैं आप उसको? खस के नाम से जाने जाते हैं। तो आप कह सकते हैं कि आर्यों की एक श्रेणी जो गढ़वाल में आई थी <clears throat> वो क्या कहलाई थी आपकी? खस कहलाई थी। और यहाँ की कोल भील जो जातियाँ जो कालांतर में स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद हरिजन कहलाई थी, मतलब यहाँ की जो कोल भील थे, नरकी का ये जो कोल भील थे ये क्या हुआ थे कि कालांतर में जब हमारा स्वतंत्र हुआ था भारत उसके बाद ये क्या इसमें क्या कहलाए थे, ये हरिजन कहलाए थे। धनकी का क्या कहलाए थे आपके? हरिजन कहलाए थे। और कई लोग, कई यात्री आपके बोल सकते हो कि बद्रीनारायण के दर्शन के लिए आ गए और फिर वो उत्तराखंड में ही बस गए। जैसे आपके ब्राह्मण हैं, क्षत्रिय हैं, वैश्य हैं, मुस्लिम हैं, सिख हैं, ईसाई हैं, ये सभी जाति के लोग यहाँ पर क्या रहने लग गए, यहाँ पर अपना निवास करने लग गए। यदि हम देखें कि कौन-कौन से अधिक लोग रहते हैं तो ध्यान रखिए यहाँ पर दे रखा है कि मुख्य रूप से इस क्षेत्र में ब्राह्मण एवं क्षत्रिय जाति के लोगों का निवास अधिक है। ध्यान रखिएगा, ब्राह्मण एवं क्षत्रिय जाति के लोगों का निवास अधिक है। ध्यान रखिएगा, यहाँ पर दे रखा है कि ब्राह्मण एवं क्षत्रिय लोगों की जाति का निवास क्या दे रखा है, अधिक है। आगे हम देख लेते हैं उत्तराखंड राज्य बना और उसके बाद क्या स्पेशल हुआ, ये आपको जरूर याद होना चाहिए। तो देख लेते हैं हम इसको। उत्तराखंड राज्य बनने के बाद हरिद्वार, उधम सिंह नगर एवं कुछ अन्य क्षेत्रों को मिलाने से अन्य जाति के लोग में बढ़ोतरी हो गई है। और आप देख सकते हैं कि बड़ो इससे जो हरिद्वार, उधम सिंह नगर और जो बनाए हैं, इससे स्पेशल क्या हुआ कि वहाँ के क्षेत्रों की जो जातियाँ हैं उसमें क्या हो गई, बढ़ोतरी हो गई है। और ये धरातल पे कहीं समाजवाद दिखाई देता है तो कहीं क्षेत्र में <clears throat> आपको यहाँ की संस्कृति देखने को मिलती है। ध्यान रखिएगा, आप कह सकते हैं कि कहीं आपको किसी क्षेत्र में आपको समाजवाद देखने को मिलेगा और किसी क्षेत्र में आपको संस्कृति देखने को यहाँ पर मिलेगी। यदि हम और बात करें तो सातवीं सदी के गढ़वाल का ऐतिहासिक विवरण आपको देखने को यहाँ पर मिल जाएगा। लगभग अगर हम बात करें कुछ छः सौ अट्ठासी ईस्वी की तो ध्यान रखिएगा छः सौ अट्ठासी ईस्वी में, ध्यान रखिएगा छः सौ अट्ठासी ईस्वी के आसपास चांदपुर गढ़ी, वर्तमान में जिसको चमोली जिले के नाम से कर्णप्रयाग से जो तेरह किलोमीटर दूर है, में राजा भानु प्रताप, ध्यान रखिएगा राजा भानु प्रताप आप बोल सकते हैं कि उनका यहाँ पर राज शासन था। तो आप कह सकते हैं कि छः सौ अट्ठासी ईसा पूर्व में के आसपास जो चांदपुर था, जिसको आप बोल सकते हो चमोली जिले का आसपास वाला जो क्षेत्र है, कर्णप्रयाग के लगभग तेरह किलोमीटर वाला बीच वाला क्षेत्र, उसमें राजा भानु प्रताप का राज्य शासन था और उसकी दो कन्याएं थी। कितनी कन्याएं थी उसकी?
दो कन्या थी। ध्यान रखिएगा कितनी कन्याएँ थी यहाँ पर? दो कन्याएँ थी। कौन कौन सी थी? और इसकी बात करेंगे तो जो पहली कन्या थी उसका विवाह हुआ था कुमाऊं के राजकुमार। अब राजकुमार का नाम क्या था? राजपाल। ध्यान रखिएगा कुमाऊं के जो राज्यपाल सॉरी जो राजकुमार थे जिनका नाम था राजपाल, उससे प्रथम कन्या का विवाह हुआ। और जो इनकी जो छोटी कन्या थी उसका विवाह हुआ धारा नगरी के राजकुमार कनकपाल से। तो ध्यान रखिएगा, आपको क्वेश्चन अगर आ गया तो आपको याद होना चाहिए कि जो राजा भानु प्रताप थे इनकी दो कन्याएँ थी और जो बड़ी बहन थी उसका विवाह राजकुमार राजपाल से हुआ जो कुमाऊं से संबंधित थे, और जो छोटी जो छोटी बहन थी इनकी उसका विवाह हुआ आपका राजकुमार कनकपाल से। तो ध्यान रखिएगा, ये आपको याद होना चाहिए। अब यदि हम कनकपाल की ही बात कर रहे हैं तो थोड़ी कनकपाल की इसमें डिटेल जरूर देखेंगे। अब कनकपाल के समय की बात करते हैं कि महाराजा कनकपाल का समय। देखिए कनकपाल के अगर समय की बात करें तो कनकपाल ने सात सौ छप्पन ईस्वी तक, ध्यान रखिएगा, कनकपाल ने सात सौ छप्पन ईस्वी तक चांदपुर गढ़ी में राज किया। ध्यान रखिएगा सात सौ छप्पन ईस्वी तक चांदपुर गढ़ी में इन्होंने राज किया था। और कनकपाल की जो सैंतीसवीं पीढ़ी थी, ध्यान रखिएगा बहुत लंबी पीढ़ी है, सैंतीसवीं पीढ़ी, कनकपाल की जो सैंतीसवीं पीढ़ी है उसमें महाराजा अजयपाल का जन्म हुआ था। ध्यान रखिएगा महाराजा अजयपाल का जन्म हुआ था। और आप कह सकते हैं कि ये जो राज्य शासन था ये सबसे अधिक लंबा और सबसे शक्तिशाली आप बोल सकते हो कि जो राजपाल हुआ है वो आगे बोल सकते हो कि धीरे धीरे हुआ था। और ये यहाँ पर लिखा है कि लंबे अंतराल में कोई शक्तिशाली राज्य नहीं हुआ, अर्थात कह सकते हैं कि कनकपाल का जितना शासनकाल रहा है उससे अधिक किसी भी राजवंश का शासनकाल यहाँ पर आपको देखने को नहीं मिलेगा। और अगर हम देखें गढ़वाल की तो देखिए गढ़वाल जो है वो छोटे छोटे ठाकुर गढ़ों में बचा था। ध्यान रखिए गढ़वाल छोटे छोटे ठाकुरी गढ़ों में बटा था जो आपस में लड़ा करते थे। और कुमाऊं के जो कत्यूरी शासक है वे भी आक्रमण करते रहते थे। और कर्तुरियों में ज्योतिषपुर जो वर्तमान में जिसका नाम है जोशी मठ, वहाँ तक इन्होंने क्या कर लिया, अपना धीरे धीरे अधिकार कर लिया। तो ध्यान रखिएगा कनकपाल की अगर बात हो रही है तो कनकपाल के बारे में क्वेश्चन अगर आ गया तो आपको इसका राइट आंसर याद होना चाहिए। अब कनकपाल के बाद हम बात करेंगे महाराजा अजयपाल की। ध्यान रखिएगा महाराजा अजयपाल। अब देखिए जो कजक कनकपाल थे, जो राजा कनकपाल थे, उनकी जो सैंतीसवीं पीढ़ी में लगभग पंद्रह सौ ईस्वी के जो महाराजा थे वे थे आपके अजयपाल। ध्यान रखिएगा पंद्रह सौ ईस्वी में ये आए थे। और किस पीढ़ी के थे ये? सैंतीसवीं पीढ़ी थी। और किसके क्षेत्र? कनकपाल जी के। ध्यान रखिए तो ये कनकपाल की सैंतीसवीं पीढ़ी में पंद्रह सौ ईस्वी में महाराजा अजयपाल के नाम से जाने गए। और गढ़वाल राज्य की स्थापना का श्रेय जो जाता है वो किसको जाता है? इनको ही जाता है। ध्यान रखिएगा गढ़वाल राज्य की स्थापना किसने की है? तो वह है आपके अजयपाल। ध्यान रखिएगा अजय पाल। गढ़वाल स्टेट की अगर जो गढ़वाल राज्य की स्थापना का जो श्रेय है वो किसको जाता है? अजयपाल को जाता है। और इन्होंने ही बावन छोटे छोटे ठाकुरी गढ़ों को जीतकर एक शक्तिशाली गढ़वाल को बनाया था। मतलब आप कह सकते हैं कि गढ़वाल, गढ़वाल मतलब कह सकते हैं कि गढ़ मतलब होता है किला और वाल मतलब होता है किलों का समूह। मतलब गढ़ प्लस वाल, मतलब किला और किलों का समूह। यहाँ पर कह सकते हैं कि बावन छोटे छोटे ठाकुरी गढ़ों को इन्होंने जीत लिया था अजय पाल जी ने और एक गढ़वाल बनाया था। मतलब आप कह सकते हैं कि किला और किलों का समूह। तो कुमाऊं के जो राजा इसके बाद जो आए, उसके बाद थे वो कुमाऊं के राजा कीर्तिचंद, और जो कत्यूचुरी के जो आक्रमण से महाराजा अजय पाल ने लगभग पंद्रह सौ आठ ईस्वी में अपनी जो राजधानी चांदपुर थी उसको देवगढ़ तथा 1512 में देवगढ़ से श्रीनगर में इन्होंने क्या कर दी थी, स्थापित कर दी थी। मतलब यहाँ कह सकते हैं कि जो कुमाऊं के जो राजा थे कीर्तिचंद्र एवं कत्यूरी के क्या हो रहा था, बार बार आक्रमण हो रहा था और इसी आक्रमण से परेशान होकर महाराजा अजय पाल ने 1508 ईस्वी में जो इनकी राजधानी थी चांदपुर गढ़ी से ले लेकर देवगढ़ को पहुंचा दिए। देवलगढ़ को बाद फिर उन्होंने क्या करा, 1508 में चांदपुर से देवलगढ़ पहुंचाई और फिर 1512 में देवगढ़ से श्रीनगर में अपनी राजधानी को क्या कर दिया, स्थापित कर दिया। और ध्यान रखिएगा इन्हीं के समय आप बोल सकते हैं कि गढ़वाल में सामाजिक, राजनीतिक एवं धार्मिक उन्नति आपको देखने को मिलेगी। अब हम बात करेंगे शाह की उपाधि। ध्यान रखिएगा महाराजा अजय पाल की अगर हम बात करें तो उसके बाद आती है आपकी शाह की उपाधि। देखिए ये जो मैं आपको ऐतिहासिक वर्णन बता रहा हूँ ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके बाद हम देखेंगे प्रागैतिहासिक काल, फिर उसके बाद जो जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे हम प्राचीन, फिर उसके बाद मध्य, फिर उसके बाद आधुनिक और उसके बाद स्वतंत्र। तो यदि हम बात करें इसकी शाह की उपाधि की, तो महाराजा अजय पाल की जो तीसरी पीढ़ी में बलभद्र हुए थे, ध्यान रखिएगा कौन सी पीढ़ी में हुए थे बलभद्र, आपकी थर्ड पीढ़ी में हुए थे। तो महाराजा अजय पाल की तीसरी पीढ़ी में बलभद्र हुए। ये दिल्ली के शहंशाह अकबर के समकालीन थे। ध्यान रखिएगा क्वेश्चन अगर आ गया कि जो बलभद्र थे ये किसके समकालीन थे, तो ये अकबर के समकालीन थे। और कहते हैं कि नजीबाबाद के निकट शिकार खेलते समय बलभद्र ने शेर के आक्रमण से दिल्ली के शहंशाह की रक्षा की थी और इसलिए ही उन्हें क्या दे दी गई थी, शाह की उपाधि उन्हें दे दी गई थी। ध्यान रखिएगा बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है आपको, ध्यान रखिएगा इसको जरूर रिपीट करना चाहूँगा मैं कि बलभद्र ने शेर के आक्रमण से दिल्ली के शहंशाह की इसमें रक्षा की थी, इसलिए उन्हें शाह की उपाधि दे दी गई थी। और 1948 तक गढ़वाल के जो राजा थे उनके साथ इसकी आप बोल सकते हैं कि शाह की उपाधि जुड़ी रही। और वो कौन से राजा थे आपके, बलभद्र थे। ध्यान रखिएगा इनको अजय पाल की तीसरी पीढ़ी में, तीसरी पीढ़ी के राजा थे ये बलभद्र। और ध्यान रखिएगा किसके समकालीन थे, ये थे आपके अकबर के समकालीन। नेक्स्ट लाइन देखते हैं, गढ़वाल का विभाजन। एक्चुअल में गढ़वाल का विभाजन कैसे हुआ? 1830, सॉरी, 1803 में महाराजा प्रद्युमन, ध्यान रखिएगा महाराजा प्रद्युमन शाह संपूर्ण गढ़वाल के लास्ट नरेश थे, मतलब आप कह सकते हैं कि आखिरी राजा थे। और इनकी राजधानी क्या थी, तो इनकी राजधानी थी आपकी श्रीनगर। ध्यान रखिएगा इनकी राजधानी क्या थी आपकी श्रीनगर। मतलब जो महाराजा प्रद्युमन थे ये आपके गढ़वाल के अंतिम शासक थे 1803 में, और इनकी जो राजधानी थी वे थी आपकी श्रीनगर। इसमें जब आप देखेंगे कि जब गुरखाओं का जब आक्रमण हुआ, और गोरखाओं ने जब आक्रमण किया और उसमें जब संधि प्रस्ताव को रखा गया, जिसमें कहा गया था कि पच्चीस हज़ार रुपये कर के रूप में गोरखाओं को देना पड़ेगा, जो राज, और ये बहुत इंपॉर्टेंट हो गया था, और यही पच्चीस हज़ार देते देते स्टेट की इतनी मतलब आर्थिक स्थिति दयनीय हो गई थी कि इसका लाभ किसने उठाया, गोरखा ने उठाया और गढ़वाल पर क्या करा धीरे धीरे आक्रमण कर दिया और गढ़वाल को तहस नहस कर दिया। ध्यान रखिएगा, ये लिखा है यहाँ पर कि पच्चीस हज़ार रुपये के रूप में गोरखा को देने के कारण राज्य की आर्थिक स्थिति दयनीय हो गई थी। इसी अवसर का लाभ उठाकर गोरखों ने दूसरी बार गढ़वाल पर आक्रमण किया और पूरे गढ़वाल को तहस नहस कर डाला। इसके बाद में अगर हम देखें कि जो प्रद्युमन राजा शाह थे, इनकी मृत्यु कैसे हुई, तो राजा प्रद्युमन शाह देहरादून के खुड़बड़ा के युद्ध में लड़ते हुए वीरगति को प्राप्त हुए थे। ध्यान रखिएगा कहाँ पर खत्म हुए थे ये, देहरादून में हुए थे। और कौन सा युद्ध था, खुड़बड़ा का युद्ध था, जिसमें गढ़वाल और गोरखों का इसमें क्या हो गया था, इसके बाद इनका शासन हो गया था। ध्यान रखिए गढ़वाल में फिर किसको का शासन हो गया था, गोरखों का शासन हो गया था, और साथ में गढ़वाल को दो भागों में बांट दिया गया। अब गढ़वाल को कौन-कौन से दो भागों में बांटा गया उसकी बात करेंगे तो गढ़वाल की जो पहली रियासत थी वह थी आपकी टिहरी गढ़वाल। ध्यान रखिएगा कौन सी थी, टिहरी गढ़वाल। यदि हम देखें महाराजा प्रद्युमन शाह की मृत्यु के बाद इनके 20 वर्षीय जो पुत्र थे सुदर्शन शाह, वे उनके उत्तराधिकारी बने। और सुदर्शन शाह ने बड़े संघर्ष से ब्रिटिश शासन की सहायता से, अब ब्रिटिश शासन में किसकी सहायता से, तो थे आपके जनरल जिलेस्पी और जनरल फ्रेजर। ध्यान रखना इनके युद्ध संचालन के कारण क्या करा, गढ़वाल को गोरखा के अधीनता से मुक्त कराया, मतलब इनको गोरखा से इनका युद्ध हुआ था जिसमें सुदर्शन शाह, ध्यान रखिएगा सुदर्शन शाह क्या हुए थे, विजयी हुए थे और गोरखाओं को इन्होंने हरा दिया था। तो ध्यान रखिएगा किसकी सहायता से, जनरल जिलेस्पी और जनरल फ्रेजर की सहायता से इन्होंने युद्ध लड़ा और गोरखाओं को वापस से इस क्षेत्र से भगा दिया। इसके बाद अंग्रेजों ने, अब देखिए अंग्रेज जो थे वे किसी भी बोल सकते हैं कि आप किसी की भी सहायता करते थे तो कुछ लेके करते थे, सीधी सी बात है। तो अंग्रेजों ने क्या लिया, तो देखिए जब, जब जनरल जिलेस्पी और जनरल फ्रेजर ने इनका साथ दिया तो उसके बदले में इन्होंने अंग्रेजों ने अलकनंदा और मंदाकिनी का जो पूर्व दिशा का जो भाग है वह अपना ब्रिटिश साम्राज्य में मिला लिया था। मतलब आप कह सकते हैं कि ये एक प्रकार से सौदा था। ध्यान रखिएगा सुदर्शन शाह और अंग्रेजों के बीच में सौदा था कि आप हमारी यदि मदद करते हैं और यदि हम आप जीतते हैं तो हम आपको अलकनंदा और मंदाकिनी का जो पूर्व का हिस्सा है वो देंगे। और इसी प्रकार देख सकते हैं कि अलकनंदा और मंदाकिनी का जो पूर्व दिशा का जो भाग है वो ब्रिटिश साम्राज्य को दे दिया गया, जिससे यह ब्रिटिश गढ़वाल कहने लग गया और इसकी जो राजधानी बनी वो बनी आपकी पौड़ी। ध्यान रखिएगा बहुत इंपॉर्टेंट है कि ब्रिटिश गढ़वाल कैसे बना और इसकी राजधानी पौड़ी कैसे बनी, मैंने आपको इसमें बताया है। अब हम बात करेंगे सेकंड की, वह था आपका टिहरी गढ़वाल। ध्यान रखिएगा सेकंड है आपका टिहरी गढ़वाल।
देखिए टिहरी गढ़वाल की अगर हम बात करें तो महाराजा सुदर्शन शाह ने भागीरथी और भिलंगाना का जो संगम है उस पर अपनी राजधानी बनाई थी, जिसका नाम रखा था उन्होंने टिहरी। तो ध्यान रखिएगा टिहरी जो राजधानी बनाई थी किन दो नदियों के संगम है, एक आपका भागीरथी, दूसरा आपका भिलांगना। तो आप कह सकते हैं कि भागीरथी और भिलांगना के संगम पर अपनी राजधानी बनाई थी टिहरी और महाराजा सुदर्शन शाह ने अपनी राजधानी बनाई थी। इसके बाद आप देख सकते हैं कि कौन कौन आए थे महाराजा सुदर्शन शाह के बाद, तो देख लेते हैं। इसके बाद आए थे भवानी शाह, अठारह सौ उनसाठ से अठारह सौ बहत्तर का इनका कार्यकाल रहा है। प्रताप शाह अठारह सौ बहत्तर से अठारह सौ सत्तासी, कीर्ति शाह अठारह सौ बानवे से उन्नीस सौ तेरह, नरेंद्र शाह उन्नीस सौ सोलह से उन्नीस सौ छियालीस। और ये आप बोल सकते हैं कि ये टिहरी रियासत पर सभी के सभी राजवंश सॉरी राजा बैठे थे, भवानी शाह, प्रताप शाह, कीर्ति शाह और नरेंद्र शाह। अब जब लास्ट जब प्रताप शाह की अगर हम बात करें कि प्रताप शाह और कीर्ति शाह जब आ, समाप्त हो गए, मतलब आप कह सकते हैं कि कीर्ति शाह और प्रताप शाह की जब मृत्यु हो गई तो उसके समय जो उत्तराधिकारियों के जो नाबालिग, मतलब इनके जो उत्तराधिकारी थे, इनके जो बच्चे थे वे कहते नाबालिग थे। और नाबालिग होने के कारण जो तत्कालिक राजमाताएं थी, जो इनका नाम था राजमाता गुलेरिया, ध्यान रखिएगा राजमाता गुलेरिया और राजमाता नेपालिया, ध्यान रखिएगा राजमाता गुलेरिया और राजमाता नेपालियों ने अंग्रेज रेजिडेंटों की जो देखरेख में अठारह सौ सत्तासी से अठारह सौ बानवे तथा उन्नीस सौ तेरह से उन्नीस सौ सोलह तक का शासन का भार यहाँ पर संभाला। बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्ट है ध्यान रखिएगा कि महाराणा प्रताप शाह और जब कीर्ति शाह की मृत्यु हो गई तो उनके जो उत्तर <coughs> माफ़ कीजिएगा, तो उनके जो उत्तराधिकारी थे वे थे आपके नाबालिग। तो नाबालिग होने के कारण क्या हुआ, उनको सीट आप बोल सकते हैं कि राजा की पदवी धारण नहीं हो पाई। तो जो राजमाता गुलेरिया थी और राजमाता जो नेपालिया थी, इन्होंने अंग्रेजों की जो रेजिडेंट है उसकी देखरेख में अठारह सौ सत्तासी से उन्नीस कह सकते हैं अठारह सौ बानवे तथा उन्नीस सौ तेरह से उन्नीस सौ सोलह तक इसमें शासन संभाला। और जो रियासत के जो अंतिम राजा थे वे थे आपके मानवेंद्र शाह। ध्यान रखिएगा रियासत के जो अंतिम राजा थे वे थे आपके मानवेंद्र शाह। और मानवेंद्र शाह के समय उन्नीस सौ उनचास में रियासत भारतीय गणतंत्र में विलय कर दी गई। ध्यान रखिएगा इसमें किसमें विलय कर दी गई, भारतीय गणतंत्र में विलय कर दी गई। मतलब उन्नीस सौ उनचास में आप कह सकते हैं कि ये जो रियासत थी वह भारतीय बोल सकते हो कि गणतंत्र में क्या हो गई थी, विलीन हो गई थी। तो ये था आपका एक छोटा सा, आप कह सकते हैं कि लगभग आठ सौ अट्ठासी ईसा से लेकर 1949 तक एक्चुअल में क्या इतिहास रहा है इसका, उत्तराखंड का, हमने ये देखा है। तो ये आपको बहुत ज़रूरी है, मेरे हिसाब से बहुत ज़रूरी याद होना चाहिए, मोस्ट इम्पोर्टेंट था। अब हम बात करेंगे प्रागैतिहासिक काल की, ध्यान रखिएगा प्रागैतिहासिक काल की।
अब प्रागैतिहासिक काल किसको कहा जाता है, सबसे पहले हम उसकी बात करेंगे। तो देखिए, प्रागैतिहासिक काल वह काल होता है जिसमें केवल पुरातात्विक स्रोत का ही उपलब्धता दिखाई जाती हो। और अगर हम उत्तराखंड की बात करें तो उत्तराखंड में भी विभिन्न प्रकार के पुरातात्विक स्थल आपको देखने को मिलेंगे, पुरातात्विक आपको स्रोत देखने को मिलेंगे। तो उन हम सभी इन चीज़ों को यहाँ पर क्या करेंगे, डिटेल में हम देखेंगे। तो यहाँ पर लिखा है कि जिस काल के अध्ययन के लिए केवल पुरातात्विक स्रोत की उपलब्धता हो उसे प्रागैतिहासिक काल कहा जाता है। और उत्तराखंड में कई प्रकार के प्रागैतिहासिक साक्ष्य उपलब्ध है जिनका विवरण यहाँ पर दिया गया है। सबसे पहले हम बात करेंगे उन्नीस सौ अड़सठ की। ध्यान रखिएगा, उन्नीस सौ अड़सठ में अल्मोड़ा में बाड़ेछीना के समीप दल बेंज में खोजे गए लाखू उड़ियार गुफा, ध्यान रखिएगा लाखू उड़ियार गुफा से मानव तथा पशु के चित्र प्राप्त हुए हैं। और इन चित्रों में मानव व आकृतियों के अकेले या समूह में नृत्य करते हुए चित्रित किया गया है। ध्यान रखिएगा, पहली यदि हम कला देखें तो वो उन्नीस सौ अड़सठ में मिली थी। अल्मोड़ा का जो बाड़े छीना वाला जो दल बेंज वाला जो क्षेत्र है उसमें लाखू उड़ियार है। लाखू उड़ियार क्या है? लाखू उड़ियार एक गुफा है जिसमें मानव तथा पशु के चित्र प्राप्त हुए हैं। और इसमें मानव की जो एवं मानव एवं पशु की जो आकृतियां हैं उसमें मानव अकेले हैं या और समूह में अलग अलग प्रकार से नृत्य करते हुए यहाँ पर शोक हो रहा है, मतलब नृत्य करते हुए यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। तो ये ध्यान रखिएगा। अगर हम सेकंड देखें तो सेकंड है आपका अल्मोड़ा जिला का। अब अल्मोड़े जिले का जो लुए थाप है, ध्यान रखिएगा, अल्मोड़ा जिले का जो लुए थाप है वहाँ से जो शैलें प्राप्त हुई हैं उसमें मानव को शिकार करते हुए दिखाया गया है। तो क्वेश्चन ऐसा आ सकता है कि किस बोल सकते हैं कि शैल चित्र में मानव को शिकार करते हुए हाथों में हाथ डालकर नृत्य करते हुए दिखाया गया है, तो वे थी अल्मोड़ा का लुए थाप। तो आपको याद होना चाहिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये। थर्ड पॉइंट देख लेते हैं हम यहाँ पर, अल्मोड़ा के कफ्फरकोट मतलब पेटशाला और पुनाकोट के मध्य जो क्षेत्र स्थित था उसको क्या कहा जाता था? कफ्फरकोट। ध्यान रखिएगा, पेटशाला और पुनाकोट के मध्य जो क्षेत्र स्थित था उसको कहा जाता था कफ्फरकोट। और यहाँ से कौन सी प्राकृति प्राप्त हुई? यहाँ से मानव आकृतियाँ प्राप्त हुई। ध्यान रखिएगा, यहाँ से कौन सी आकृति प्राप्त हुई है आपसे? मानव आकृतियाँ प्राप्त हुई। तो आप कह सकते हैं कि अल्मोड़ा के कफ्फरकोट जो पेटशाला और पुनाकोट के मध्य स्थित है वहाँ से मानव आकृतियाँ प्राप्त हुई हैं। और इन्हें किस रंग से रंगा गया है? इन्हें कत्थई रंग से रंगा गया है। किस रंग से रंगा गया है? क्वेश्चन आ चुका है, इसको आप जरूर पढ़ लीजिएगा। इन्हें कत्थई रंग से रंगा गया है। तो ये था मैंने आपको बताया। अगला पॉइंट देख लेते हैं हम यहाँ पर, अल्मोड़ा के फल सीमा नामक स्थान। देखिए कौन सा स्थान है? अल्मोड़ा का फल सीमा नामक स्थान से योग एवं नृत्य करते हुए मानव की आकृतियाँ पाई गई हैं। तो आप कह सकते हैं कि अल्मोड़ा का जो फल सीमा वाला क्षेत्र है वहाँ से मानव की योग करते हुए आकृतियाँ पाई गई हैं। और पाषाणकालीन, अगला देख लेते हैं हम, पाषाण कालीन शवगार रामघाटी गंगा से प्राप्त की गई। ये क्वेश्चन भी आ सकता है कि पाषाणकालीन शवगार ये कहाँ से प्राप्त हुए हैं, तो वह हुए आपके राम गंगा घाटी से। ध्यान रखिएगा, जो शवगार राम है वह आपके गंगा घाटी से प्राप्त हुए हैं, तो आप ये देख लीजिएगा। अगला हम देख लेते हैं आठ ताम्र मानव आकृतियाँ, ध्यान रखिएगा, आठ ताम्र मानव आकृतियाँ राज्य में पिथौरागढ़ से बनकोट से प्राप्त की गई हैं। जो आठ प्रकार की ताम्र मानव आकृतियाँ हैं वो राज्य के पिथौरागढ़ से, पिथौरागढ़ के बनकोट से प्राप्त की गई हैं, यह आपको याद होना चाहिए। इसके बाद चमोली जिले में अलकनंदा नदी के किनारे डुग्र, ध्यान रखिएगा डुग्र बहुत इंपॉर्टेंट है। चमोली जिले के जो अलकनंदा नदी है उसके किनारे में जो डुग्र है उसके गांव के निकट ग्वारखिया गुफा से मानव, उसके साथ में भेड़, इसके साथ में बारहसिंगा, ध्यान रखिएगा मानव, भेड़ और बारहसिंगा और लोमड़ी के जो रंगीन चित्र प्राप्त हुए हैं, ध्यान रखिएगा बहुत इंपॉर्टेंट है कि चमोली जिले का जो अलकनंदा है उस नदी का जो किनारे दुर्ग क्षेत्र है, ध्यान रखिएगा एक गाँव है दुर्ग, दुर्ग एक गाँव है, उसमें जो ग्वारखिया मतलब गुफा है, जो ग्वारखिया गुफा है उसमें से मानव, भेड़, बारहसिंगा और लोमड़ी के रंगीन चित्र क्या हुए हैं, प्राप्त हुए हैं, तो आप कह सकते हैं। इसके बाद चमोली जिले में थराली के पास, ध्यान रखिएगा चमोली जिले में थराली के पास स्थित कीमनी गांव की गुफा, ध्यान रखिएगा कौन सी गुफा है, कीमनी गांव की गुफा से हल्के सफ़ेद रंग के चित्रित हथियार और पशुओं के शैल चित्र यहाँ पर क्या हुए हैं, प्राप्त हुए। ध्यान रखिएगा चमोली जिले में थराली के पास स्थित किमनी गांव की गुफा से हल्के सफ़ेद रंग के चित्रित हथियार और पशुओं के शैल चित्र यहाँ से क्या हुए हैं, प्राप्त हुए हैं। नेक्स्ट देख लेते हैं हम उत्तरकाशी, उत्तरकाशी पौराणिक कथा जो सौम्य काशी के नाम से जाना जाता है, ध्यान रखिएगा उत्तरकाशी पौराणिक कथा जो सौम्य काशी, उसका जो हुडली वाला स्थान है वहाँ से शैल चित्र में नीले रंग का प्रयोग किया गया है। देखिए अभी पुराने वाले में कत्थई आया था, अब कौन सा रंग आ गया है आपका, नीले रंग का। तो क्वेश्चन आ सकता है कि भैया नीले रंग का प्रयोग कहाँ किया गया है, तो देखिए जो आपका हुजली से जो प्राप्त शैलचित्र मिले हैं, ध्यान रखिएगा हुजली ये लिखा है हुडली, हुडली से जो शैलचित्र प्राप्त हुए हैं वो जो आपके सौम्यकाशी वाले क्षेत्र में आपको देखने को मिलेंगे, वहाँ से आप कह सकते हैं कि नीले रंग का इसमें प्रयोग किया गया है। इसी के बाद जो यहाँ पर धूसर मृदभांड मिले थे वो कहाँ से मिले थे पूछ चुके हैं एक बार। तो ध्यान रखिएगा जो चित्रित धूसर मृदभांड थे, मतलब मिट्टी के जो चित्रित जो बोल सकते हैं आपकी वस्तुएं थी, जो मिट्टी के घड़े वगैरह हो गए या मिट्टी के जो भांड हो गए, है ना, मिट्टी के बने हुए आप बोल सकते हैं कि कई प्रकार के बर्तन हो गए, ये कहाँ से मिले थे आपके, ये मिले थे आपके गढ़वाली क्षेत्र से। ध्यान रखिए किस क्षेत्र से मिले थे आपके, ये गढ़वाली क्षेत्र से मिल सकते मिले थे। तो ध्यान रखिएगा ये बहुत इंपॉर्टेंट रहा है। तो ये थे आपके, आप बोल सकते हो कि एक आपका प्रागैतिहासिक काल, ध्यान रखिएगा प्रागैतिहासिक काल कि एक्चुअल में आपके जो उत्तराखंड स्टेट है उसमें कौन-कौन से प्रागैतिहासिक काल में क्या-क्या बोल सकते हो कि आप किस किस क्षेत्र से क्या-क्या चीज़ मिली है, हमने उसके छोटे से इतिहास को यहाँ पर समराइज़ किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम यहाँ पर। देखिए ये जो स्लाइड्स चल रही हैं, आप कह सकते हैं कि ये जो हमारे द्वारा जो सीरीज चलाई जा रही है वो UPPSC के प्रारंभिक परीक्षा के लिए चलाई जा रही है। ध्यान रखिएगा प्रारंभिक परीक्षा के लिए चलाई जा रही है, साथ में आप इसको मेंस की परीक्षा में भी कई प्रकार से इसको आप उपयोग कर सकते हैं, ठीक है।
तो यहाँ पर देख लेते हैं नंबर दूसरा पॉइंट हम यहाँ पर देखेंगे अब आद्य ऐतिहासिक काल। अब आद्य ऐतिहासिक काल क्या होता है, सबसे पहले आपको उसके बारे में जानकारी देना की। देखिए आद्य ऐतिहासिक काल वह काल होता है जिसके अध्ययन के लिए साहित्यिक स्रोत की उपलब्धता होती है, परंतु उसे अभी तक पढ़ा नहीं गया, वो कहलाता है आपका आद्य ऐतिहासिक काल। मतलब हमारे पास साहित्यिक स्रोत तो है परंतु उसकी जो लिपि है उसको हम अभी तक पढ़ नहीं पाए हैं। जैसे आपकी सिंधु घाटी सभ्यता, जैसे आपकी आद्य ऐतिहासिक काल इसको हम कह सकते हैं। बिल्कुल सिंधु घाटी सभ्यता की कई प्रकार से ऐसी है जिसको हम अभी भी आज तक हम उसको पढ़ा नहीं जा चुका है। तो आद्य ऐतिहासिक काल किसको कहते हैं कि वह काल जिसके अध्ययन के लिए साहित्यिक स्रोत उपलब्ध है लेकिन उनको अभी तक पढ़ा नहीं जा सका है, ये कहलाते हैं आपके आद्य ऐतिहासिक काल। अब इसमें क्या-क्या था हम देख लेते हैं। तो इस काल के उत्तराखंड में अनेक स्थल मिले हैं, ध्यान रखिएगा। मतलब आप कह सकते हैं कि उत्तराखंड में कई प्रकार के आद्य ऐतिहासिक काल के स्थल मिले हैं जहाँ में लोग तांबा, ध्यान रखिएगा मैं इसको हाईलाइट कर रहा हूँ, तांबा, कांस्य, कृषि, पशुपालन और ग्रामीण नगरीय सभ्यता। ध्यान रखिए कौन कौन सी सभ्यता मिली आपको, देखिए ग्रामीण नगरीय सभ्यता मिल गई है, कृषि पशुपालन मिल गया है, तांबा मिल गया है, कांस्य मिल गया है। तो आप कह सकते हैं कि उत्तराखंड में कई प्रकार के स्थल मिले हैं जहाँ पे तांबा, कांस्य, कृषि, पशुपालन, ग्रामीण नगरीय सभ्यता आपको देख सकते हैं। अब कौन कौन सी सभ्यता थी तो उसके बारे में थोड़ी बात कर लेते हैं। तो आद्य ऐतिहासिक स्थान जैसे आप देखेंगे बहादराबाद हो गया, वहाँ से आप बोल सकते हैं कि ताम संचय मिले हैं, मलारी, रामगंगा घाटी से महापाषाणी शवाधान के अवशेष आप बोल सकते हैं कि मिले हुए हैं। तो आपको ये थोड़ी सी जानकारी होना चाहिए। जैसे एक बार मैं बताता हूँ, जैसे बहादराबाद है वहाँ से आप तांबे वाली चीज़ देख लेंगे, मलारी वाला है वहाँ से तांबे वाली चीज़ है, रामगंगा घाटी से आप देखेंगे तो रामगंगा घाटी से महापाषाणीय शवाधान के अवशेष भी यहाँ पर प्राप्त हुए। तो ध्यान रखिएगा महापाषाणीय शवाधान के अवशेष भी यहाँ पर प्राप्त हुए हैं। अगर हम बात करें पौराणिक काल की तो ध्यान रखिएगा पौराणिक काल क्या होता है सबसे पहले हम ये देखेंगे। तो पौराणिक काल मतलब वह काल जिसमें साहित्य स्रोत के रूप में अनेक पौराणिक ग्रंथों की रचना हुई है, उसको हम बोलेंगे पौराणिक काल। मतलब पौराणिक काल किसको बोलते हैं, जिसमें पुराण ग्रंथ लिखे गए हैं या ग्रंथों की रचना हुई है, उसको हम कहेंगे पौराणिक काल। अब देखिए उत्तराखंड स्टेट की बात कर रहे हैं तो उत्तराखंड स्टेट में हम पौराणिक काल से संबंधित यहाँ पर देखेंगे थोड़ा सा। तो सबसे पहले हम देखें पौराणिक स्थल के बारे में, तो ऋग्वेद में उत्तराखंड राज्य का प्रथम उल्लेख मिलता है, जहां पर इसको क्या बताया गया है, देवभूमि बताया गया है। ध्यान रखिएगा ऋग्वेद में उत्तराखंड को देवभूमि बताया गया है। और आप कह सकते हैं कि उत्तराखंड राज्य का सबसे पहला उल्लेख कहाँ मिलता है, तो वह मिलता है आपके ऋग्वेद में। अब सेकेंड पॉइंट हम यहाँ देख लेते हैं कि उपनिषदों उपनिषदों, ब्राह्मण ग्रंथों, पुराणों, रामायण कथा, महाभारत आदि धार्मिक ग्रंथों में भी उत्तराखंड राज्य का उल्लेख मिल सकता है। बिल्कुल मिलेगा। देखिए उत्तराखंड जो है वह एक आपकी देवभूमि है, विष्णु जी की, शिव जी की, आप कह सकते हैं गंगा नदी, कई प्रकार की देवी देवताओं की आप बोल सकते हैं कि पुरानी कथाएं आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगी। तो हमारे जो मुख्य मुख्य जो ग्रंथ हैं, रामायण हो गया, महाभारत हो गया, जो विभिन्न प्रकार के ब्राह्मण ग्रंथ हैं, उन सभी ग्रंथों में हमारे देवी देवता आपको देखने को मिलेंगे।
साथ में अगर हम देखें तो पाँच हिमालय खंडों में कौन कौन से आते हैं, तो देखिए एक आता है नेपाल, एक आता है आपका मानस खंड, फिर आता है आपका केदारखंड, एक आता है आपका जालंधर और एक आता है आपका कश्मीर। ध्यान रखिएगा कि पाँच हिमालय खंडों में नेपाल, देखिए मैं डायग्राम बनाता हूँ, नेपाल, मानस खंड, केदारनाथ, जालंधर और कश्मीर। ध्यान रखिएगा ये कश्मीर हो गया, ये जालंधर हो गया, जालंधर के बाद आपका केदारनाथ हो गया, केदारनाथ के बाद मानस हो गया और मानस के बाद ये यहाँ पर नेपाल हो गया। तो आप कह सकते हैं कि जो पाँच हिमालय खंड हैं, नेपाल, मानसखंड, केदारखंड, जालंधर और कश्मीर का उल्लेख किस पुराण में दिया गया है, तो ये दिया गया है स्कंद पुराण में। ध्यान रखिएगा किस पुराण में इसका उल्लेख दिया गया है, तो वह दिया गया है स्कंद पुराण में। यदि हम अब बात करें इन पाँचों हिमालय खंडों में से तो कौन से उत्तराखंड में है, तो वह है आपका मानसखंड और केदारखंड। ध्यान रखिएगा मानसखंड और केदारखंड, ये दो हैं जो आपके उत्तराखंड स्टेट में हैं, बाकी आपको पता ही है। अब हम देख लेते हैं नेक्स्ट पॉइंट को कि केदारखंड गढ़वाल क्षेत्र को कहा गया है, जिसके अंतर्गत माया क्षेत्र हरिद्वार से हिमालय तक का विस्तृत आता है। मतलब जो हरिद्वार वाला क्षेत्र है, यहाँ से जो हिमालय वाला क्षेत्र है, ये वाला जो क्षेत्र आएगा वह आएगा आपका गढ़वाल वाला। आप कौन सा गढ़वाल वाला आएगा, तो ये होगा आपका केदारखंड गढ़वाल। ध्यान का ये यहाँ पर हाईलाइटेड कर देता हूँ कि केदारखंड गढ़वाल वाला जो क्षेत्र उसको कहा गया है, जिसमें माया क्षेत्र हरिद्वार से हिमालय तक विस्तृत वाला क्षेत्र आता है, जिसमें मानसखंड कुमाऊं क्षेत्र का जो कहा गया है, जिसका अंतर्गत क्या है कि जो नंदा देवी पर्वत है वहाँ से कौन से क्षेत्र आता है, तो नंदा देवी पर्वत से कालागिरी तक का क्षेत्र आता है। ध्यान रखिएगा पहले तो हम इस टॉपिक को अगर हम देखें तो इसको आप अलग कर सकते हैं कि केदारनाथ सॉरी केदारखंड गढ़वाल क्षेत्र को कहा गया है, जिसके अंतर्गत माया क्षेत्र हरिद्वार और हिमालय तक का क्षेत्र मिलता है। यदि हम दूसरा पॉइंट देखें तो दूसरा पॉइंट ये है आपका कि मानसखंड कुमाऊं क्षेत्र को कहा गया है। अब मानसखंड किस क्षेत्र को कहा गया है, कुमाऊं क्षेत्र को कहा गया है, जिसमें नंदा देवी पर्वत से कालागिरी तक का क्षेत्र इसमें आता है और नंदा देवी श्रृंखला को केदारखंड एवं मानसखंड के विभाजन रेखा भी कहा गया है। आप कह सकते हैं कि नंदा देवी श्रृंखला जो है उसको केदारखंड एवं मानसखंड की विभाजन रेखा भी कहा गया है। अब हम अगला देख लेते हैं। तो पुराणों में उत्तरकाशी के लिए बाड़ाहाट शब्द का प्रयोग किया गया है। ध्यान रखिएगा उत्तराकाशी का क्वेश्चन आ गया कि बाड़ाहाट किससे संबंधित है, बाड़ाहाट किससे संबंधित है, तो आपको याद होना चाहिए कि बाड़ाहाट आपका उत्तरकाशी से संबंधित है और इसका कहाँ पर उल्लेख मिलेगा, तो आपको देखिएगा पुराणों में इसका बिल्कुल उल्लेख मिलेगा। इसके बाद हम देखते हैं कि बौद्ध साहित्य के जो पाली भाषा है उसमें ग्रंथों के उत्तराखंड के लिए हिमवंत शब्द का प्रयोग किया गया है। किसका किया गया है, हिमवंत शब्द का प्रयोग किया गया है। तो आप कह सकते हैं कि बौद्ध साहित्य के पाली भाषा के ग्रंथों में उत्तराखंड के लिए हिमवंत शब्द का प्रयोग किया गया है। तो ये बिल्कुल दो बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं। तो ये थे आपके, आप बोल सकते हो कि पौराणिक भी हो गया यहाँ पर ख़त्म, यहाँ पर हमारा जो समाप्त हुआ है वह हुआ आपका पौराणिक। नेक्स्ट हम देखेंगे प्राचीन काल का उत्तराखंड कि एक्चुअल में प्राचीन काल में उत्तराखंड कैसा था। देखिए सबसे पहले हमने देखा प्रागैतिहासिक काल, उसके बाद आद्य ऐतिहासिक काल, उसके बाद में मैंने आपको पौराणिक वगैरह बता दिया था और एक टॉपिक और था उसमें। अब हम नेक्स्ट जो देखने वाले हैं वह है आपका प्राचीन कालीन उत्तराखंड के एक्चुअल में प्राचीन कालीन उत्तराखंड में क्या कहा गया। तो देखिए, प्राचीन कालीन उत्तराखंड की अगर बात करें तो प्राचीन काल में उत्तराखंड का जो अधिकांश भाग था वो वीरान था, बीहड़ था, जंगलों से भरा हुआ था, निर्जन क्षेत्र था। मतलब आप कह सकते हैं यहाँ पर कोई भी जाति प्रजाति नहीं पाई जाती थी। बिल्कुल एक प्राकृतिक सौंदर्य का अद्भुत नज़ारा देखने को आप कह सकते हैं कि मिलता होगा उस समय, क्योंकि बिल्कुल सीधी सी बात है, एक प्राकृतिक चीज़ है, वीरान है, बीहड़ है, जंगल से भरा हुआ है, है ना। और सिक्के और अभिलेखों और ताम्रपत्रों के आधार पर इसे प्राचीन इतिहास के सूत्रों को आप बोल सकते हैं कि जोड़ सकते हैं कि भैया प्राचीन काल में उत्तराखंड में क्या क्या था, इसकी जानकारी कहाँ से मिलेगी हमको। तो जो हमको आ, मतलब जानकारी कहाँ से मिलती है, तो अभिलेखों से जानकारी मिलती है, वहाँ के सिक्कों से जानकारी मिलती है, ताम्रपत्रों के आधार पर वहाँ से हमको जानकारी मिलती है। तो हम वहीं पर वो देखेंगे कि प्राचीन कालीन उत्तराखंड के प्रमुख क्षेत्र कौन कौन से हैं। तो देखिए, सबसे पहले अगर हम बात करें प्राचीन कालीन उत्तराखंड के प्रमुख क्षेत्र की, तो प्राचीन कालीन उत्तराखंड के प्रमुख क्षेत्र की अगर बात हो रही है तो प्राचीन काल में उत्तराखंड दो भाग, धनकी का उत्तराखंड के दो भाग हैं, एक है आपका गढ़वाल और दूसरा है आपका कुमाऊं। धनकी का एक आपका गढ़वाल और दूसरा हो गया आपका कुमाऊं में विभक्त था। और इन दोनों भागों में जो जो तथ्य हैं वो आपको आगे यहाँ पर देख रखे हैं। तो आपको याद होना चाहिए कि प्राचीन काल में कितने उत्तराखंड के भाग थे, दो थे, गढ़वाल और कुमाऊं। यदि हम गढ़वाल क्षेत्र की बात करें तो गढ़वाल क्षेत्र को कांटेदार को गढ़वाल का प्रवेश द्वार कहा जाता है। का गढ़वाल क्षेत्र का जो कांटे द्वार है इसको किसका प्रवेश द्वार कहा जाता है, गढ़वाल का प्रवेश द्वार कहा जाता है। गढ़वाल का प्रवेश द्वार कहा जाता है। आप कह सकते हैं कि गढ़वाल क्षेत्र का कांटेदार को गढ़वाल का प्रवेश द्वार कहा जाता है। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट देख लेते हैं कि गढ़वाल के पूर्वी क्षेत्र, ध्यान रखिएगा जो गढ़वाल है इसका जो पूर्वी क्षेत्र है उसको बद्रिकाश्रम क्षेत्र, ध्यान रखिएगा कौन सा क्षेत्र, बद्रिकाश्रम क्षेत्र, तपोभूमि, स्वर्ग भूमि तथा केदारनाथ आदि के नाम से जाना जाता है। मतलब कह सकते हैं कि जो गढ़वाल का जो पूर्वी क्षेत्र है जिसको हम बद्रिकाश्रम, तपोभूमि, स्वर्ग भूमि और केदारनाथ के आदि के नाम से इसको आप जान सकते हैं। इसके बाद अगर हम देखें तो 1515 ईस्वी का जो आसपास का जो गढ़वाल वाला क्षेत्र है जिसमें बावन गढ़ जो थे, मतलब जो पहाड़ी किले थे, उन पर पवार शासक एक जो थे वे थे आपके अजय अजयपाल, और इनके द्वारा इसको आप बोल सकते हैं कि इनका नाम क्या हो गया था, गढ़वाल नाम क्षेत्र का प्रयोग किया जाने लग गया था। मतलब आप कह सकते हैं कि जब बावनगढ़ जो पहाड़ी किला है इसमें 1515 में जो पवार शासक अजयपाल द्वारा विजय पाली गई थी और इसमें इसका गढ़वाल नाम का जो बोल सकते हैं कि नाम है, मतलब जो गढ़वाल जो नाम दिया गया था उसका यहाँ पर प्रयोग किया जाने लगा था। इसके बाद हम नेक्स्ट पॉइंट देख लेते हैं। तो उत्तराखंड के अलकापुरी जो कुबेर की राजधानी, ध्यान रखिएगा बहुत इंपॉर्टेंट है, कुबेर की राजधानी से कौन सा क्षेत्र फेमस है? तो वह है आपका अलकापुरी। और कौन से स्टेट में है ये? उत्तराखंड में। ध्यान रखिएगा। तो उत्तराखंड के अलकापुरी जो कुबेर की राजधानी नामक स्थान को मनुष्यों के आदि पूर्वज या मनु का निवास स्थल बना गया है। ध्यान रखिएगा, मनुष्यों के आदि पूर्वज या मनु का निवास स्थल बना गया है। ध्यान रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है ये अलकापुरी की उत्तराखंड के अलकापुरी कुबेर की राजधानी नामक स्थान को मनुष्यों और उनके जो आदि पूर्वज है मनु, उनका निवास स्थल यहाँ पर बताया गया है। नेक्स्ट पॉइंट यहाँ पर हम देख लेते हैं। तो केदारनाथ को प्राचीन ग्रंथों में मृग तुरंग, ध्यान रखिएगा मृग तुरंग बहुत इंपॉर्टेंट है कि केदारनाथ को प्राचीन ग्रंथों में क्या कहा गया है? तो केदारनाथ को प्राचीन ग्रंथों में मृग तुरंग कहा गया है। ध्यान रखिएगा। तो कह सकते हैं कि केदारनाथ को प्राचीन ग्रंथों में मृग तुरंग कहा गया है। जो रामायण काल के जो बाणसुर है, राज्य का राज्य राज्य क्षेत्र था, मतलब जो रामायण काल की बात करें तो जो बाणासुर वाला जो क्षेत्र था वह गढ़वाल क्षेत्र था, ध्यान रखिएगा, जिसकी राजधानी ज्योतिषपुर या जोशी मठ थी। ध्यान रखिएगा, जो बाणासुर का जो राज्य था वह था आपका गढ़वाल क्षेत्र का और उसकी राजधानी क्या थी आपकी? ज्योतिषपुर या जोशी मठ थी। इसके बाद अगर हम देखें तो तपोवन टिहरी गढ़वाल में स्थित है। और तपोवन किसके लिए फेमस है? तो ध्यान रखिएगा यहाँ पर लक्ष्मण जी ने क्या किया था? तपस्या की थी। बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा, इसमें लक्ष्मण जी की एक तपस्थली भी इसको बताया गया है। तो तपोवन टिहरी किससे संबंधित है? ये भी रामायण से संबंधित है। और यहाँ पर लक्ष्मण जी की तपस्थली या लक्ष्मण जी ने यहाँ पर क्या किया था? तप किया था, ध्यान रखिएगा। इसके बाद अगर हम देखते हैं तो प्राचीन काल में प्राचीन काल में गढ़वाल क्षेत्र में बद्रिका आश्रम और कण्व आश्रम, ध्यान रखिएगा बद्रिका आश्रम और कण्वाश्रम में दो विद्यापीठ स्थित थे, जिसमें सम्राट भरत का जन्म कण्वाश्रम में हुआ था। ध्यान रखिएगा बहुत इंपॉर्टेंट है, जिसमें सम्राट भरत जो थे उनका कहाँ पर जन्म हुआ था? कण्वाश्रम में हुआ था। अब इसके बाद अगर हम कुछ बात करें, उत्तराखंड की बात करें और कालिदास जी की बात ना करें तो बहुत गलत होगा मेरे हिसाब से। तो कालिदास जी की अगर बात करें तो आपने सुना होगा इनकी एक रचना है बहुत इंपॉर्टेंट, अभिज्ञान शकुंतलम। ध्यान रखिएगा अभिज्ञान शकुंतलम। अभिज्ञान शकुंतलम की जो रचना थी वो कबीरदास जी ने कहाँ की थी? सॉरी माफ़ कीजिएगा, कालिदास जी ने कहाँ की थी? वे थी आपकी मलिनी नदी पर। ध्यान रखिएगा कालिदास हैं वो, कबीरदास नहीं, इसके लिए मैं क्षमा चाहूँगा। देखिए कालिदास ने अभिज्ञान शकुंतलम की रचना की थी और ये मालिनी नदी के तट पर की थी और किस आश्रम में की थी? कण्व आश्रम में। ध्यान रखिएगा ये मैंने बताया था, कण्व आश्रम बहुत इंपॉर्टेंट है। तो कण्व आश्रम में कालिदास ने अभिज्ञान शकुंतलम की रचना मालिनी नदी के तट पर की थी। अब ये हम देखते हैं इसका कुमाऊं क्षेत्र के एक्चुअल में अब कुमाऊं क्षेत्र में क्या क्या है। यदि हम कुमाऊं क्षेत्र की बात करें तो पौराणिक ग्रंथ के अनुसार चंपावत के पास कालेश्वर पर्वत, ध्यान रखिएगा चंपावत के पास कालेश्वर पर्वत में जो विष्णु भगवान हैं उनका कच्छ अवतार हुआ था, मतलब कच्छ का अवतार हुआ था। और कुमाऊं क्षेत्र का जो सर्वाधिक उल्लेख हुआ किस पुराण में मिलता है? तो वो मिलता है आपके स्कंद पुराण में। ध्यान रखिएगा स्कंद पुराण के किस खंड में मिलता है? तो स्कंद पुराण के मानस खंड में मिलता है। ध्यान रखिएगा स्कंद पुराण के मानस खंड में मिलता है। आप कह सकते हैं कि जो विष्णु भगवान थे उन्होंने जो कच्छ का अवतार लिया था, कच्छ अवतार जिसको कहा जाता है, वह आपका उत्तराखंड में ही लिया था। और ये इसका उल्लेख कहाँ दिया गया है, तो इसका उल्लेख आप कह सकते हैं कि स्कंद पुराण में दिया गया है और मानस खंड में दिया गया है। और इसी जब विष्णु विष्णु जी ने जब आप बोल सकते हैं कि जब अवतार लिया था और इसी के नाम पर एक पर्वत क्षेत्र था जिसको कुमारचल कहा जाने लगा। किसके नाम से? मानस खंड का जो एक पर्वत क्षेत्र था उसको क्या कहा जाना? कुर्मांचल कहा जाने लगा। ध्यान रखिएगा, कुर्मांचल कहा जाने लगा। और कुर्मांचल एक कैसा शब्द है? तो ध्यान रखिएगा, कुर्मांचल एक संस्कृत भाषा का शब्द है। ध्यान रखिएगा, कुर्मांचल एक संस्कृत भाषा का शब्द है। अब कुर्मांचल को धीरे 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 क्या करना जाएगा, जो संस्कृत भाषा थी, अब संस्कृत भाषा के बाद उसको हिंदी भाषा में ट्रांसलेट करके क्या जाने लगा, कुमाऊँ भाषा, सॉरी हिंदी भाषा में उसको क्या कहा जाने लगा, कुमाऊँ कहा जाने लगा। आप कह सकते हैं कि कुर्मांचल संस्कृत भाषा का एक शब्द है और इसको बाद में क्या कहा जाने लगा, कुमाऊँ कहा जाने लगा। तो आप कह सकते हैं कि कुछ समय पश्चात कुर्मांचल को हिंदी भाषा में कुमाऊँ कहा जाने लगा। अब इसके बाद अगर हम देखते हैं तो महाभारत काल में कुर्मांचल मतलब कुमाऊँ क्षेत्र में किरात, किन्नर, यक्ष, तंगव, कुलिंद या खस जातियाँ इसमें निवास करती थी। मतलब जो कुर्मांचल क्षेत्र था, मतलब देखिए सबसे पहले आपको मैंने आपको बताया था कि उत्तराखंड की दो प्रमुख बोल सकते हो कि आपके एक तो हिंदी हो गई भाषा, दूसरी हो गई आपकी संस्कृत। तो ध्यान रखिएगा संस्कृत में कुर्मांचल कहा जाता है और हिंदी में उसको कुमाऊँ क्षेत्र कहा जाता है। तो उसमें उस समय जब महाभारत जब महाभारत काल की अगर बात करें तो महाभारत काल में किरात, किन्नर, यक्ष, तंगव, कुलिंद ये प्रकार की जातियाँ यहाँ पर निवास करती थी। इसके बाद अल्मोड़ा का जो जाखन देवी का मंदिर है, ध्यान रखिएगा बहुत फेमस है। अल्मोड़ा का जो जाखन देवी मंदिर है यहाँ पर यक्षों के निवास के साक्ष्य मिले हैं। इसके बाद कालसी, लाखा मंडल, सिरौली मंडल और माणा शिलालेख भी यहाँ पर आप बोल सकते हैं कि मिले हैं। तो आप बोल सकते हैं कालसी, लाखा मंडल, सिरौली मंडल और माणा के शिलालेख भी आपको इस क्षेत्र में देखने को मिल जाएंगे। साथ में अगर हम नेक्स्ट पॉइंट की बात करें, गोपेश्वर, कालीमठ, केदारनाथ, नाला के लेख मंदिरों को भी दीवार पर यहाँ पर उत्कीर्ण किया गया है। साथ में देहरादून की बात करें, उत्तराखंड की राजधानी की बात करें तो उत्तराखंड की <coughs> जो राजधानी है, माफ़ कीजिएगा, <coughs> देहरादून की बात कर रहे थे हम, तो देहरादून के जो जौनसार वाला जो क्षेत्र है, जौनसार वाला जो क्षेत्र है जिसको लाखामंड में जो आप बोल सकते हैं कि जो राजकुमारी थी जिसका नाम था ईश्वरी राजकुमारी, ध्यान रखिएगा लाखामंड की जो राजकुमारी थी वो ईश्वरी राजकुमारी थी, इनका भी शिलालेख आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। मतलब आप कह सकते हैं कि देहरादून के जौनसार भावर स्थित लाखमंड में राजकुमारी ईश्वरी का शिलालेख मिला है। ये थे आपके कुछ मैंने पौराणिक बता दिए हैं। अब प्राचीन कालीन राजवंश की बात करें तो कौन-कौन से राजवंश प्राचीन काल में आए थे उत्तराखंड में, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन इस पे बनते ही बनते हैं और आपको इसका क्रम भी याद होना चाहिए, ठीक है। उत्तराखंड के प्राचीन कालीन राजवंश।
हाँ तो उत्तराखंड के प्राचीन कालीन राजवंश की हम बात कर रहे थे। तो उत्तराखंड के प्राचीन कालीन राजवंश में अगर हम देखें तो <clears throat> यहाँ पर जो विभिन्न प्रकार के ऐतिहासिक स्रोत थे, वहाँ पर उसके आधार पर हमको यहाँ पर जो जो प्राचीन काल में जो शासन करने वाले शासक हैं, उनके बारे में जानकारी है। आपको इनका वो भी याद होना चाहिए। क्या याद होना चाहिए आपको कि कौन पहले आया और कौन बाद में आया। <clears throat> सबसे पहले अगर हम बात करेंगे तो वह है आपके कुलिंद एवं मौर्य राजवंश। ध्यान रखिएगा, कुलिंद एवं मौर्य राजवंश। देखिए, कालसी नामक एक स्थान है, ध्यान रखिएगा, कालसी नामक एक स्थान है जहाँ से अशोक कालीन के जो शिलालेख प्राप्त हुए हैं। और इसके बाद अगर आप देखेंगे कि इसके प्रारंभ में जो कुलिंद थे वे मौर्यों के अधीन थे। ध्यान रखिएगा, कुलिंद जो थे वह किसके अधीन थे? मौर्यों के अधीन थे। और कालसी नामक स्थान से अशोक के काल के शिलालेख यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे। नेक्स्ट पॉइंट की अगर हम बात करें तो महाभारत के कुणिंद शासकों के लिए द्विज श्रेष्ठ इनको कहा गया था। कि महाभारत में जो कुणिंद शासक हैं उनके जो शब्द उपयोग किया गया था वह था आपका द्विज श्रेष्ठ। ध्यान रखिएगा, पूछ चुके हैं कि द्विज श्रेष्ठ महाभारत में किस शासक के लिए कहा गया था, तो वह कहा गया था कुणिंद शासकों के लिए कहा गया था। अगर हम देखें तो अमोघभूति, अमोघभूति कुणिंद वंश का सबसे शक्तिशाली शासक था। ध्यान रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। अमोघभूति किस वंश का शासक था? तो अमोघभूति कुणिंद वंश का शासक था और सबसे शक्तिशाली शासक था। व्यास से लेकर अलकनंदा तक का जो क्षेत्र है, ध्यान रखिएगा, व्यास से लेकर अलकनंदा तक का जो क्षेत्र है, उस क्षेत्र में जो दक्षिण वाला जो क्षेत्र है, ध्यान रखिएगा, व्यास से लेकर अलकनंदा वाला क्षेत्र, साथ में जो दक्षिण में जो सुनेत वाला क्षेत्र है, वहाँ से लेकर बेहत एवं रजत तक ताम्र प्रकार की जो मुद्राएं प्राप्त हुई हैं वो अमोघभूति कुणिंद वंश की आ, बोल सकते हैं कि शक्तियों को दर्शाती है। और जिस पर किसका नाम अंकित है? जिस पर अमोघभूति का नाम अंकित है। ध्यान रखिएगा, अमोघभूति कौन था? तो अमोघभूति एक कुणिंद वंश का शासक था और सबसे शाली शक्ति शासक शासक था। और मैंने आपको इसके बारे में थोड़ा डिटेल दिया है। इसके बाद अगर हम देखें तो उत्तराखंड तथा इसके आसपास के पर्वतों पर शासन करने वाली जो पहली राजनीतिक शक्ति थी वह थी आपकी कुणिंद जाति की। ध्यान रखिएगा, उत्तराखंड और इसके आसपास का जो पर्वत क्षेत्र था उस पर सबसे पहले राजनीतिक शक्ति कौन सी थी? वह थी आपकी कुणिंद जाति की। नेक्स्ट पॉइंट देख लेते हैं तो कुषाणों के पतन के समय यहाँ कुछ नए राजवंशों का उदय हुआ। देखिए, जब कुषाण खत्म हुए, कुषाणों का पतन हुआ, उसके बाद नए राजवंश आए, जैसे <coughs> जैसे गोविषाण जो काशीपुर के, कालसी, लाखा मंडल, ये प्रकार आप बोल सकते हैं ना। इसके बाद माफ़ कीजिएगा, इसके बाद अगर हम देखें तो कुड़िंदों के समकालीन जो योद्धे थे, शासक की जो मुद्रा हैं, जिनको जौनसा, भावर, देहरादून तथा कालोजांडा पीढ़ी से भी आप बोल सकते हैं कि प्राप्त हुई हैं।
इसके बाद अगर हम देखें तो मौर्य साम्राज्य के जो अशोक, ध्यान रखिएगा मौर्य अशोक जो शासक थे, ध्यान रखिएगा मौर्य शासक के जो अशोक थे, जो दो सौ सत्तावन ईसा पूर्व में कालसी देहरादून के उत्तर में टोंस तथा यमुना के संगम पर इन्होंने एक शिलालेख उत्तीर्ण कराया था, जिसकी भाषा थी पाली और इसको कहा जाता है कालसी अभिलेख। ध्यान रखिएगा कौन सा अभिलेख कहा जाता है? कालसी अभिलेख कहा जाता है। और कालसी अभिलेख कहाँ पर है? तो देहरादून का जो उत्तर टोंस और यमुना का जो संगम है वहीं पर इन्होंने अपना शिलालेख बनवाया था अशोक ने। और अशोक शिलालेख बहुत इंपॉर्टेंट है, सारे अशोक के शिलालेख याद होना चाहिए। और इसी के साथ अशोक के कालसी अभिलेख में जो राज्य के निवासी हैं वहाँ वो पुलिंद और उनके क्षेत्र के लिए अपरांत शब्द का इसमें प्रयोग किया गया। मतलब जो कालसी अभिलेख है, ध्यान रखिएगा जो कालसी अभिलेख है उसमें पुलिंद और आप बोल सकते हैं कि अपरांत शब्द का इसमें प्रयोग किया गया है। और किसका है ये? सम्राट अशोक से संबंधित है। अगला देखते हैं हम शक राजवंश। देखिए शक राजवंश की बात करें तो सेकेंडरी राजवंश है और शक वंश की बात करें तो शक राजवंश प्रथम सती ईसा पूर्व में अमोघभूति जब खत्म हो गए थे, अमोघभूति की जब मृत्यु हो गई थी, उसके बाद शकों ने बोल सकते हैं कि अधिकार स्थापित कर लिया था। और इनके जो जो मेन पॉइंट है जो एग्जाम में पूछे जा सकते हैं उनके बारे में थोड़ी डिटेल दूँगा मैं। तो राज्य के जो कुमाऊं क्षेत्र में जो सूर्य मंदिर मिले हैं, ध्यान रखिएगा जो कुमाऊं क्षेत्र है उसमें जो सूर्य मंदिर मिले हैं उसमें शक संवत का प्रचलन कह सकते हैं कि शकों का इसमें अधिकार था, क्योंकि सूर्य मंदिर आप बोल सकते हैं कि सूर्य इनके बहुत प्रमुख देवता थे। और कुमाऊं क्षेत्र में अगर हम शक वंश की बात करें तो शक वंश बहुत इंपॉर्टेंट रहा है इसमें। शक वंश के बाद आया था आपका कुषाण राजवंश। ध्यान रखिएगा शक वंश के बाद आया था आपका कुषाण वंश। शकों के पश्चात प्रथम सदी के उत्तरार्ध में राज्य के जो तराई वाला क्षेत्र था उस पर कुषाणों ने क्या कर लिया था? अधिकार कर लिया था। मतलब शक के बाद आपके कुषाण आए थे और कुषाण ने क्या करा था, जो स्टेट का जो तराइन क्षेत्र है, मतलब नदियों का जो बहाव क्षेत्र तराइन क्षेत्र है, उनके जो तराइन क्षेत्र के आसपास वाले क्षेत्रों पर कुषाणों ने अधिकार कर लिया था। और इनमें कौन कौन से राजा थे? वे थे आपके वीरभद्र ऋषिकेश, मोरध्वज कोटद्वार, गोविषाण काशीपुर और कुषाणकालीन इसमें आप बोल सकते हैं कि जो अवशेष प्राप्त हुए। ध्यान रखिएगा, माफ़ कीजिएगा, थोड़ा माफ़ माफ़ी चाहूँगा इसके लिए मैं। देखिए वीरभद्र ऋषिकेश से, मोरध्वज कोटद्वार से और जो गोविषाण है ये काशीपुर से कुषाणकालीन अवशेष प्राप्त हुए। माफ़ कीजिएगा, ये कोई राज राजाओं के नाम नहीं है, क्षमा चाहूँगा मैं इसके लिए। तो आप कह सकते हैं कि वीरभद्र, मोरध्वज और गोविषाण। और इसमें हम देखें शीलवर्मन नामक राजा ने बाण बाला यज्ञ वेदिका का निर्माण कराया था। और ध्यान रखिएगा बहुत इंपॉर्टेंट है कि जो शीलवर्मन राजा थे, शीलवर्मन जो नामक राजा थे, इन्होंने बाण बाला यज्ञ जिसको बोलते हैं वेदिका का निर्माण कराया था। और ध्यान रखिएगा शीलवर्मन के बारे में ये कहा जाता है कि शीलवर्मन स्पष्ट अभी तक नहीं हुआ कि कुड़िंद थे या योधेय थे। ध्यान रखिएगा बहुत इंपॉर्टेंट है। अब जो ये शासक थे, इन शासन के बाद आया, इसके बाद जो राजवंश आया था वह आया था आपका कर्तपुर राजवंश। ध्यान रखिएगा इसके बाद जो राजवंश आया था वह आया था आपका कर्तपुर राजवंश। अगर हम देखें कर्तपुर राजवंश की अगर हम बात करें तो कर्तपुर राज्य के जो संस्थापक थे वे थे आपके कुणिंद। और कर्तपुर राज्य क्षेत्र में वर्तमान उत्तराखंड का जो जो हिमाचल प्रदेश है और जो रोहिला खंड का जो उत्तरी भाग है वो भी इसमें आप बोल सकते हैं कि शामिल था। तो कर्तपुर एक राज्य आप बोल सकते हैं कि बहुत बड़ा क्षेत्र था जिसके संस्थापक कुणिंद थे और ये इतना बड़ा क्षेत्र था कि जो हिमालय हिमाचल प्रदेश है, ध्यान रखिएगा जो हिमाचल प्रदेश है वो भी और साथ में जो रोहिलखंड का जो उत्तरी भाग है वो भी आप बोल सकते हैं कि इसमें शामिल कर लिया गया था। साथ में समुद्रगुप्त के प्रयाग स्तंभ लेख में कर्तपुर को गुप्त साम्राज्य एवं उत्तरी सीमा पर स्थित एक अधीनस्थ राज्य कहा गया है। ध्यान रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है कि समुद्रगुप्त का जो प्रयाग स्तंभ लेख है उसमें जो कर्तपुर है उसमें गुप्त साम्राज्य और उत्तरी सीमा पर जो एक अधीनस्थ राज्य इसको कहा गया है। ध्यान रखिएगा। इसी के बाद कर्तपुर शासकों के काल में आदि गुरु शंकराचार्य, ध्यान रखिएगा, आदि गुरु शंकराचार्य का उत्तराखंड में इसमें आगमन भी हुआ था। इसके बाद कर्तपुर राजाओं के ताम्रपत्र लेख कंडारा, चंपावत, पांडुकेश्वर तथा बैजनाथ स्थलों से आप बोल सकते हो कि यहाँ पर ताम्रपत्र आपको देखने को मिले हैं। अब इसके बाद जो वंश आया था वह आया था आपका नागवंश। ध्यान रखिए कौन सा वंश आया था इसके बाद आपका नागवंश आया था। यदि हम नागवंश की बात करें तो नागों ने पांचवी शती के उत्तरार्ध में, ध्यान रखिएगा, नागों ने पांचवी शती के उत्तरार्ध में आप बोल सकते हैं कि पांचवी शताब्दी के उत्तरार्ध में कर्तपुर के कुणिंद राजवंश की सत्ता को समाप्त कर दिया गया था और उत्तराखंड पर अपना अधिकार जमा लिया था। ध्यान रखिएगा कौन सा कर दिया था, तो नागों ने पांचवी शती के उत्तरार्ध में कर्तपुर के कुणिंद राजवंश की सत्ता को समाप्त कर दिया गया और उत्तराखंड पर अपना अधिकार स्थापित कर लिया था। तो आप कह सकते हैं कि नागों ने पांचवी शती के उत्तरार्ध में कर्तपुर का जो कुणिंद राजवंश है उसकी सत्ता को समाप्त कर दिया और उत्तराखंड पर अपना अधिकार स्थापित कर लिया था। बस इसमें आपको यही देखना है। यदि हम नागवंश के बाद की बात करें तो वह आता है आपका मौखरी राजवंश और उसके बाद आपका हर्ष का शासनकाल। ध्यान रखिएगा मौखरी राजवंश और हर्ष के शासनकाल में बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसको आप देखिएगा। तो देखिए जब छठी शताब्दी की अगर बात की जाए तो छठी शताब्दी में, छठी शताब्दी के उत्तरार्ध में कन्नौज का जो मौखरी राजवंश है उसमें नागों की सत्ता को समाप्त कर दिया गया और इन्होंने क्या करा, उत्तराखंड पर अपना अधिकार जमा लिया। मतलब जो कन्नौज का जो मौखरी राजवंश था उसको हराया और जो नागों की सॉरी जो मौखरी राजवंश था उसने नागों को हराया था। कि माफ़ कीजिएगा, जो छठी शताब्दी के जो कन्नौज के जो मौखरी राजवंश थे उसने नागों की सत्ता को हटाया और उस पर अपना अधिकार जमा लिया। इसके बाद मौखरी राजवंश के जो अंतिम शासक थे वे थे आपके ग्रहवर्मा। ध्यान रखिएगा बहुत बार पूछा जा चुका है कि मौखरी राजवंश के अंतिम शासक कौन थे, तो मौखरी राजवंश के अंतिम शासक ग्रहवर्मा थे, जिनकी मृत्यु के बाद क्या कर दिया गया था कि जो मौखरी राजवंश था वह हर्षवर्धन के अधीन हो गया था। ध्यान रखिएगा।
मौखरी राजवंश किसका अधीन हो गया था? हर्षवर्धन के अधीन हो गया था। तो आप कह सकते हैं कि मौखरी राजवंश का जो अंतिम शासक का था वो कौन था? आपका ग्रहवर्मा था। और जैसे ही ग्रहवर्मा की मृत्यु हुई उसके बाद जो मौखरी राजवंश था वो हर्षवर्धन के अधीन हो गया। और हर्षवर्धन की अगर बात करें तो हर्षवर्धन भी उत्तराखंड राज्य में भ्रमण करने आए थे, जिसकी आप कह सकते हैं कि जो हर्षचरित इनकी जो रचना है जो बाणभट्ट द्वारा रचित की गई थी, ध्यान रखिएगा हर्षचरित में हर्षवर्धन के बारे में बताया गया है, जिसको बाणभट्ट ने रचा, बोल सकते हैं कि इसके जो रचयिताकार हैं वह हैं आपके बाणभट्ट। तो हर्षचरित जो रचना है जिसमें बाणभट्ट द्वारा इसको रचित गए, उसमें बताया गया है कि हर्षवर्धन के समयकाल में उत्तराखंड राज्य में हर्षवर्धन भी वहाँ पर उत्तराखंड में भ्रमण करने के लिए आए थे और यहाँ पर उसके लोगों का वर्णन भी मिलता है। ये तो बात हो गई आपके हर्षकालीन में कौन कौन से आए थे। इसी के साथ अगर हम विदेशी यात्रियों के विवरण की बात करें तो हर्षकाल में चीनी यात्री वेनसोंग, ध्यान रखिएगा हैनसोंग चीनी यात्री जो थे, एक हैनसोंग हिमालय में बौद्ध धर्म के लिए प्रसिद्ध पोलीही मोपुलो जो ब्रह्मपुर राज्य में गया था, उस समय हर्षवर्धन के जो अधीन था ध्यान रखिएगा, उसमें उस समय काल आए थे। तो क्वेश्चन अगर आ गया कि हर्षकालीन चीनी यात्री कौन थे, तो वे थे आपके हैनसोंग, और ये हिमालय के बौद्ध धर्म के लिए आए थे। और ये प्रसिद्ध जो पोली हिमोपुलो जो ब्रह्मपुर राज्य में गया था उस समय इसके, इसको अधीन कर लिया गया था। इसके बाद अगर हम देखें तो जब हर्षवर्धन की मृत्यु, ध्यान रखिएगा हर्षवर्धन की मृत्यु के बाद जो उत्तराखंड है उसमें अराजकता की स्थिति उत्पन्न हो गई थी और इसकी समाप्ति लगभग 700 ईस्वी में कार्तिकेयपुर राजवंश की स्थापना के साथ हुई। मतलब जब हर्षवर्धन की मृत्यु हुई तो आप कह सकते हैं कि उत्तराखंड में एक अराजकता की स्थिति उत्पन्न हो गई थी कि अब एक्चुअल में क्या होगा, क्योंकि बेहतर शासक थे नहीं और शासक की आवश्यकता बिल्कुल होती है। तो हर्षवर्धन की मृत्यु के पश्चात संपूर्ण उत्तराखंड में अराजकता की स्थिति उत्पन्न हो गई, जिसकी समाप्ति सातों सात सौ ईस्वी में हुई। और कब हुई? जब कार्तिकेयपुर राजवंश की स्थापना उत्तराखंड राज्य में हुई। अब हम बात करेंगे कार्तिकेयपुर राजवंश की। ध्यान रखिएगा कार्तिकेयपुर राजवंश की। तो कार्तिकेय राज, कार्तिकेयपुर राजवंश की अगर हम बात करें तो 700 ईस्वी से एक हज़ार तीसवीं, एक हज़ार तीस ईस्वी के मध्य इस राजवंश ने तीन वंश या परिवारों ने उत्तराखंड पर शासन किया। मतलब इनकी जो तीन वंश थे या तीन परिवार थे, इन्होंने उत्तराखंड पर शासन किया। जिसमें अगर हम देखेंगे तो जो एक लेख है जिसको कहा जाता है बागेश्वर का लेख, ध्यान रखिएगा इसमें जो बागेश्वर का जो लेख है उसके अनुसार राजा बसंत देव इसके प्रथम शासक थे। ध्यान रखिएगा राजा बसंत देव प्रथम वंश के शासक थे। किसके? कार्तिकेयपुर राजवंश के प्रथम शासक कौन थे? राजा बसंत देव थे। और यह कहाँ से मिला है? यह मिला आपका बागेश्वर से मिला है। इसके बाद राजा बसंत देव ने परम भट्टारक महाराजाधिराज परमेश्वर की उपाधि इन्होंने धारण की थी। ध्यान रखिएगा, पूछ चुके हैं एक बार कि महाराजाधिराज परमेश्वर की उपाधि किसने धारण की थी, तो वह की थी आपकी राजा बसंत देव ने की थी। परम भट्टारक महाराजा धीराज परमेश्वर की उपाधि धारण की थी। इसके बाद अगर हम देखें तो 750 से 1050 ईस्वी में कार्तिकेयपुर राजवंश की राजधानी क्या रही थी? तो चमोली रही थी। ध्यान रखिएगा, कार्तिकेय आप बोल सकते हो कि जो राजधानी रही थी वह रही थी आपकी चमोली रही थी। और इसकी जो राजधानी आप बोल सकते हैं कि जोशी मठ, आप पूर्व का नाम है इसका, आप कह सकते हैं कि कार्तिकेयपुर राज की जो राजधानी है वह है आपकी जोशी मठ या चमोली रही थी। इसके बाद 1050 ईस्वी के बाद राजवंश ने अपनी जो राजधानी थी वो चमोली से हटाकर कहाँ ले गए थे? ये अल्मोड़ा ले गए थे। ध्यान रखिएगा, अल्मोड़ा में जो एक बोल सकते हैं कि जो कत्यूर घाटी के पास स्थित है, बैजनाथ के पास एक कार्तिकेयपुर नामक स्थान पर इसकी नई राजधानी को बना दिया गया। तो यहाँ लिखा है कि 1050 ईस्वी के पश्चात इस राजवंश ने अपनी राजधानी अल्मोड़ा के कत्यूर घाटी स्थित बैजनाथ बागेश्वर के पास बैजनाथ कार्तिकेयपुर नामक स्थान पर यहाँ पर बनाई थी। इसके बाद हम बात करें बैजनाथ की तो देखिएगा बैजनाथ, पांडुकेश्वर, कंडारा आदि स्थानों से यहाँ पर ताम्रलेख हमको मिले हैं और इन ताम्रलेखों से कहा जाता है कि ये जो राजवंश था यह राजवंश उत्तराखंड का प्रथम ऐतिहासिक राजवंश था। ध्यान रखिएगा, कार्तिकेयपुर वाला जो राजवंश था वह उत्तराखंड का प्रथम ऐतिहासिक राजवंश था। तो आप कह सकते हैं कि उत्तराखंड का प्रथम ऐतिहासिक राजवंश कौन सा था, मैंने आपको बता दिया है, आप इसको जरूर याद रखिएगा। इसके बाद निम्बर, इष्टगणदेव, ललित सुदेव, सलोनादित्य, भूदेव, इसी प्रकार के राजवंश में प्रतापी राजा इसके बाद आते रहे और ये राजवंश धीरे धीरे आगे बढ़ता रहा। इसके बाद अगला पॉइंट देखते हैं तो निम्बर को शत्रुहंता भी कहा गया है, जो शैव धर्म को मानने वाला था और इसने जागेश्वर में लकुलिश, नटराज एवं नवदुर्गा महिष मर्दिनी के मंदिरों का भी निर्माण कराया था। देखिएगा महिष मर्दिनी यहाँ पर बोल सकते हैं कि जो भैंस है, भैंसा है, उसके ऊपर माता जी विराजित हैं, ध्यान रखिएगा। <coughs> तो निम्बर को शत्रुहंता भी कहा गया है। अब निम्बर के बाद कौन आया था? तो ध्यान रखिएगा निम्बर के बाद उसका पुत्र आया था और उसका नाम था इष्टगण देव। ध्यान रखिएगा उसका जो पुत्र था उसका नाम था इष्टगण देव और ये शासक बना था। और ये जो शासक था वो शिव धर्म को मानने वाला था, जिसने संपूर्ण उत्तराखंड राज्य को एकीकृत करने का प्रयास किया। और इष्टगण देव के बाद इसका जो पुत्र आया था वह था आपका ललित शूद्र। और ध्यान रखिएगा जो ललित शूद्र है वह देव शासक इसका बना था। तो आप ध्यान रखिएगा निम्बर के बाद इष्टगण और इष्टगण के बाद आपका ललित शूद्र। अब इसके बाद अगर हम बात करें कार्तिकेयपुर राजवंश की, तो ध्यान रखिएगा कार्तिकेयपुर राजवंश की राजधानी हम मैंने आपको बता दिया आपको कार्तिकेयपुर राजवंश की अगर हम भाषा की बात करें तो कार्तिकेयपुर राजवंश है उसकी जो राजभाषा थी वह थी आपकी संस्कृत। ध्यान रखिएगा कार्तिकेयपुर राजवंश की जो राजभाषा थी वह थी आपकी संस्कृत। इसी के बाद ललित शूरदेव के बाद उसका जो पुत्र था वह था आपका भूदेव। ध्यान रखिएगा ललित शूरदेव के बाद उसका जो पुत्र आया था वह था आपका भूदेव। और भूदेव ने 875 ईस्वी में बोल सकते हैं कि राज पदवी पर सिंहासन पर बैठा, मतलब राजा बना 875 ईस्वी में। और इसको शिलालेखों में राजाओं का राजा भी कहा जाता है। ध्यान रखिएगा शिलालेख में राजाओं का राजा भी कहा जाता है। किसको कहा जाता है? भूदेव को।
क्वेश्चन अगर आ गया कि किस राजा को शिलालेखों में राजाओं का राजा कहा जाता है तो कहा जाता है भूदेव को, और आठ सौ पचहत्तर ईस्वी में ये क्या कहा जाता है कि आठ सौ पचहत्तर ईस्वी में इन्होंने क्या कहा था अपना, कह सकते हैं कि जो राजा ये बने थे। इसी के बाद में अगर हम बात करें उत्तराखंड स्टेट की तो ध्यान रखिएगा उत्तराखंड में वास्तु तथा मूर्तिकला के क्षेत्र में उत्तराखंड का स्वर्णकाल और कार्तिक एवं राज्यों के देवता के कार्तिक मतलब आप कह सकते हैं कि वास्तु कला और जो मूर्ति कला थी वे आपके उत्तराखंड में आप कह सकते हैं कि इन विभिन्न प्रकार के कालों में देखने को मिली है और जो उत्तराखंड का स्वर्ण काल के नाम से भी जाना जाता है। तो ये थे आपका उत्तराखंड का एक पौराणिक इतिहास जिसमें हमने जो जो चीज़ देखी है उसको हम यहाँ पर देखेंगे। तो सबसे पहले मैंने आपको बताया था आठ सौ अट्ठासी से लेकर लगभग 1949 तक। इसके बाद अगर हम बात कर रहे थे तो इसके बाद हमने देखा प्राग ऐतिहासिक काल, आज्ञ ऐतिहासिक काल, उसके बाद हमने पौराणिक देखे। पौराणिक के बाद हमने कुछ राजवंश देखे। कुछ राजवंश में हमने उनकी राजधानियाँ देखी। राजधानी के बाद हमने कौन कौन से क्षेत्र थे वो देखा। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको इसके बारे में बिल्कुल जानकारी होना चाहिए कि किस प्रकार से कौन से राजा किसके बाद में कौन से राजा आए थे। अभी मैंने इस प्रकार बताया कि किस प्रकार से क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे, तो आपको इस वीडियो को देखने के बाद करना क्या है, इसको आपको रिवीजन करना है। आप बिल्कुल डेफिनेटली आप इस वीडियो का फ़ायदा उठा सकते हैं। तो ये थे आपके विभिन्न प्रकार के, आप बोल सकते हैं कि जो इतिहास में जो प्रागैतिहासिक काल से हमारा जो इतिहास शुरू हुआ है वो हमने यहाँ पर आपको बता दिया गया है, जिसमें विभिन्न प्रकार के हमने राजा बताए हैं, विभिन्न प्रकार के राजवंश बताए हैं, दो किसकी कौन सी राजधानियाँ थीं, है ना, किस राजवंश कौन सी नदी के किनारे था, ये भी एक क्वेश्चन आपको इसमें देखने को बन जाएगा। इसके बाद आप ध्यान रखिएगा भाषा कौन थी, संस्कृत को याद रखिएगा, पाली को याद रखिएगा, हिंदी को याद रखिएगा, और संभवतः हर वो हर्ष चरित्र वाला भी इसमें याद रखिएगा। तो ऐसे क्वेश्चन आप बोल सकते हैं कि उत्तराखंड पीसीएस में पूछे जा सकते हैं। तो ध्यान रखिएगा ये थे आपके उत्तराखंड पीएससी में पूछे जाने वाले विभिन्न क्वेश्चंस। तो बने रहिए स्टडी फॉर civil services के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।